Okay, our today topic is related to object or object based database systems. Object based database systems. Object based database system में यहाँ पे हम सबसे पहले स्टडी करेंगे what is object, what is object. Second thing, what is object based database, object based database. Next, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे our main thing is ORDBMS. What is ORDBMS? Object Relational Database Management System. Everything is clear to everyone? Sound or any video problems? सभी को साफ, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम तो नहीं है किसी के साइड में? ऑडिबल प्रॉब्लम्स और एनीथिंग? Okay, let's continue. तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले what is object, what is object. ये स्लाइड मैंने इसलिए डाली है, कुछ स्टूडेंट्स को ऑब्जेक्ट के बारे में नॉलेज कम होती है, इसलिए मैंने इसको ऐड कर दिया है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आपकी जो object oriented programming होती है, object oriented programming, वहां पे आपका जो ऑब्जेक्ट होता है that object is representing an entity or an attribute from the real world base. Okay, जो आप प्रोग्रामिंग करते हो, आप C++ में आप क्लास डिक्लेयर करते हो सबसे पहले, फिर आपकी क्लास में आप ऑब्जेक्ट्स डिक्लेयर करते हो। तो रियल में वो ऑब्जेक्ट्स क्या डिपेंड करते हैं? आपने C++ programming की होगी तो वहां पे आप जनरली जो प्रोग्राम्स करते हो अगर रियल वर्ल्ड से रिलेटेड, तो वहां पे आप या तो किसी शॉप के बारे में प्रोग्रामिंग करते हो, ओके, आप किसी शॉप के बारे में प्रोग्रामिंग करते हो, और आप किसी रियल वर्ल्ड एंटिटी के बारे में प्रोग्रामिंग करते हो, any real world entity like university और कॉलेज डाटाबेस और एनी कंपनी डाटाबेस। तो आप इन सब चीजों के बारे में वहां पे प्रोग्रामिंग करते हो। रियल, अगर आप रियल वर्ल्ड कोई भी कर रहे हो प्रोग्रामिंग तो वहां पे आपका जो ऑब्जेक्ट होता है रियल में, वो डिपेंड किस चीज को वहां पे शो करता है आपको, that is an entity और an attribute from the real world, from the real जो आपको आप रिप्रेजेंट करते हो in the form of objects. और आपके ऑब्जेक्ट्स की मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं? सबसे पहले आप डिक्लेयर करते हो ऑब्जेक्ट का नेम। ऑब्जेक्ट नेम जो आपके प्रोग्राम्स में उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट को जो अदर प्रोजेक्ट्स हैं उनसे डिफरेंशिएट करता है, ठीक है। Next is object identifier. Object identifier ये एक सिस्टम आइडेंटिफायर होता है जो सिस्टम जनरेट करता है आपका उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए। जब भी आप कोई नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो उसको एक आईडी मिलती है जो सिस्टम में जब वो एग्जीक्यूट हो रहा है होता है तो उस पार्टिकुलर आईडी के थ्रू ही उसको आइडेंटिफाई किया जाता है, ठीक है। Next is object structure. Structure of the object. Structure आपका डिफाइन कर रहा है कि कैसे आपका ऑब्जेक्ट आपके कंस्ट्रक्टर द्वारा कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। यहां पे मैंने वर्ड लिखा है स्पेशली कंस्ट्रक्टर। आपने C++ programming और object oriented programming जब पढ़ी होगी तो आपने वहां पे ये टर्म पढ़ी होगी कंस्ट्रक्टर, ओके। तो आपका कंस्ट्रक्टर एक ऑब्जेक्ट को कैसे कंस्ट्रक्ट करता है, उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, उसके अंदर आपके क्या क्या सर्टेन टाइप ऑफ डाटाबेस आप यूज कर रहे हो, या फिर उसके लिए आपका ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर क्या है, या उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट की वैल्यूज क्या होंगी, वो सब चीजें आपके स्ट्रक्चर में आती हैं। उसके बाद यहाँ पे एक स्पेशल चीज लिखी है मैंने, that is transient objects. Transient objects आपका नॉर्मल ऑब्जेक्ट ही होता है, लेकिन ये वो ऑब्जेक्ट होते हैं जो टाइम ऑफ एग्जीक्यूशन के दौरान उसके बारे में बात की जाए। Objects which are present only at the time of execution. जब करंट में कोई ऑब्जेक्ट एग्जीक्यूट हो रहा होता है तो उसको बोलते हैं हम ट्रांजिएंट ऑब्जेक्ट, जिसके ऊपर आपके सिस्टम में एग्जीक्यूशन चल रहा है, जिसके बारे में आपका प्रोग्राम है, उसका वैल्यूज है वो हमने सीपीयू में लोड की हुई हैं और उन वैल्यूज को रीड किया जा रहा है और उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट को आपके सीपीयू द्वारा ऑब्जेक्ट एग्जीक्यूट किया जा रहा है। उस टाइम पे हम उस ऑब्जेक्ट को बोलते हैं that is transient object. Next one more term here is persistent object. Persistent object आपका वो ऑब्जेक्ट होता है जो प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के बाद प्रेजेंट होता है। An object which exist even after the program is completed, after the program is completed, okay, is called persistent object. और या फिर आपका प्रोग्राम जब क्लियर हो चुका है, कंप्लीट एग्जीक्यूशन कर चुका है, उसके बाद जिस स्टेट में ऑब्जेक्ट प्रेजेंट होगा उसको हम बोलते हैं परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट। ये मेनली आपका जो वैल्यू स्टोर आप करते हो उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट की, उस फॉर्म को बोला जाता है आपका परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट, ओके।
नेक्स्ट, ऑब्जेक्ट की आइडेंटिटी के बारे में हमने बात की, तो ऑब्जेक्ट की आइडेंटिटी से रिलेटेड कुछ ये लाइंस हैं, आप स्टडी कर लेना। ऑब्जेक्ट आइडेंटिटी जनरली क्या होता है, एक वेरिएबल का नाम होता है या फिर एक पॉइंटर होता है। ऑब्जेक्ट आपका जो आइडेंटिटी है वो आपकी जो आपकी टेबल की प्राइमरी की है उसके बेस पे ही हम डिसाइड करते हैं, ठीक है, प्राइमरी की के बेस पे डिसाइड किया जाता है। और ऑब्जेक्ट आइडेंटिटी की मेन प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, सबसे पहले कि ये एक आइडेंटिटी है तो ऑब्वियसली इसकी यूनिक वैल्यू होगी। सेकंड थिंग, इनवेरिएंट मींस कि आप इसको इसकी एंटायर लाइफ टाइम के दौरान इस आइडेंटिटी की वैल्यू को चेंज नहीं कर पाएंगे। Second thing, invisible. Invisible means कि आपके ये यूजर को विजिबल नहीं होगा because that is a system generated value. ये आपके सिस्टम ने जनरेट की है वैल्यू, इसलिए ये यूजर को विजिबल नहीं होगा। यूजर सिर्फ आपने जो ऑब्जेक्ट नेम डाला है उसको ही विजिबल कर सकता है। ओनली ऑब्जेक्ट नेम आपके यूजर को विजिबल होता है। ये जो नंबर होता है ऑब्जेक्ट आइडेंटिटी, ये आपका सिस्टम जनरेट करता है, क्योंकि आपके जब प्रोग्राम में एग्जीक्यूशन करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं वो साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूशन में होते हैं। और मे बी आपने दो डिफरेंट क्लासेस बनाई, क्लास 1 एंड क्लास 2, और आपने यहां पे क्या किया, आपने दो क्लासेस बनाई, one is class 1 and second is class 2। इसमें भी आपने सेम ऑब्जेक्ट ए क्रिएट किया और यहां भी ऑब्जेक्ट ए क्रिएट किया। तो जब आप सिस्टम एग्जीक्यूट करेगा तो वो कंफ्यूज ना हो कि ये पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट क्लास 1 के लिए है और ये ऑब्जेक्ट क्लास 2 के लिए है। इसलिए इन ऑब्जेक्ट्स को एक ऑब्जेक्ट आइडेंटिटी वैल्यू प्रोवाइड की जाती है सिस्टम द्वारा। जब आपके ये ऑब्जेक्ट्स एग्जीक्यूट होंगे तो सिस्टम इसको इजीली आइडेंटिफाई कर सके कि दैट 111 और 222 जो ऑब्जेक्ट 11 जो ऑब्जेक्ट है that object for the class 1 and 222 object that object is for class 2। तो इसलिए आपके ऑब्जेक्ट को एक यूनिक आइडेंटिफाई नंबर्स प्रोवाइड किया जाता है सिस्टम के द्वारा। Next, object based databases systems क्या होते हैं? ऑब्जेक्ट बेस्ड डाटाबेस सिस्टम के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये आपके रिलेशनल डाटाबेस का ऑल्टरनेटिव होता है, ठीक है। रिलेशनल डाटाबेस का ऑल्टरनेटिव इसलिए इसको बोला जाता है कि यहां पे जब आप रिलेशनल डाटाबेस स्टडी कर रहे थे तो वहां पे हम आपके डाटाबेस में जो भी इंफॉर्मेशन थी, इंफॉर्मेशन जो आप रिप्रेजेंट करते थे उसको जनरली हम रिलेशन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते थे। इन Relation may be in the form of entity, sorry, हम वहां पे रिप्रेजेंट करते थे generally in the form of entity. Okay, this part is not working, sorry, in the form of entities, okay. और यहां पे आप जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस में जब आपकी इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करेंगे तो यहां पे आपकी information stored as well as manipulate in the form of objects, in the form of objects. And ये आपका सेम एज it is होता है आपकी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की तरह। मीन्स रिलेशनल डाटाबेस में हम आपकी एसक्यूएल लैंग्वेज को यूज करते थे for creating any database, any relational database, जहां पे हमारे पास different different type of language थी। One is DDL language, DML language, DCL language. Same as it is यहां पे आपकी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होगी। यहां पे आप एसक्यूएल में भी इस प्रोग्रामिंग को लिखोगे, आप एक ऑब्जेक्ट को क्रिएट करोगे एसक्यूएल में और फिर आपके उस पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए आपके डाटाबेस को क्रिएट किया जाएगा। मेनली क्या है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस में, यहां पे आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस में हम क्या कर देते हैं, यहां पे हम ऑब्जेक्ट का कंसेप्ट प्लस आपके रिलेशनल डाटाबेस का कंसेप्ट, इन दोनों को हम कंबाइन करते हैं तो बनता है आपका object oriented database. If we combine the feature of relational model, relational model features आपके concurrency control, recovery system, transaction system, आपका नॉर्मलाइजेशन सिस्टम, उन सबको यदि हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस के साथ कंबाइन कर देते हैं तो हमारा बनता है object oriented database model. Object oriented database model. यहां पे आप जो ऑब्जेक्ट के जो फीचर्स ऐड करते हो, that features are object, class, inheritance, जो डिफरेंट डिफरेंट आपकी ऑब्जेक्ट से रिलेटेड फीचर्स हैं वो सब हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ठीक है, आपको ये जो आपका इनहेरिटेंस आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस में बहुत हेल्प करता है। ठीक है, सेकंड थिंग, यहां पे हमारे पास दो क्राइटेरिया होंगे। फर्स्ट क्राइटेरिया कि ये एक आपका dbms की तरह भी काम करेगा। सेकंड थिंग, ये आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा जाएगा। ठीक है, सेकंड थिंग, जैसा मैंने बात की यहाँ पे इनहेरिटेंस के बारे में, यहां आप और भी अदर्स फीचर हैं आपके वो यूज करते हो, like polymorphism and encapsulation, inheritance, object identity. Okay, next, Is features of object oriented database system. Okay, every entity is considered as an object and represented in a table. Represented in a table. Some objects are classified to be classes as well as subclasses. आपकी क्लासेस में भी आप ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करेंगे यहाँ पे और सब क्लासेस में भी ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट किया जाएगा। ठीक है। Relationship between two objects is maintained using the concept of inverse reference. Inverse reference ये आपका कंसेप्ट है, आगे हम डिस्कस करेंगे इसको। Next, features, complexity. First of all, complexity means इसलिए बोला जाता है कि object creation is not an easy task. तो इसका जो इंटरनल स्ट्रक्चर है ऑब्जेक्ट का, क्योंकि उसमें आपके मल्टी लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है। First of all, for example, आपने एक क्लास क्रिएट किया, उसके अंदर फिर एक और सब क्लास बनाया, फिर आपने उसके अंदर ऑब्जेक्ट बनाया, तो उसके मल्टी लेवल के कॉम्प्लेक्सिटी आपकी आ जाती है, इसलिए इसको थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टास्क बोला जाता है। Second thing, inheritance. You all are aware about this one, inheritance, कि आप किसी एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट से कोई नया ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हो। Second thing, encapsulation. Encapsulation means data hiding. I think you all know about this topics, encapsulation. Second thing, user defined abstract data types. इसमें आपका एक सबसे जो मेन चीज है, आपको जो सबसे बड़ी एडवांटेज मिलती है, you can call this one is advantage, कि आप अपने खुद नए डाटा बेसिस को भी, डाटा टाइप्स को भी डिफाइन कर सकते हो। ADT allows new data types with structure. Okay, खुद के जो डाटा टाइप्स हैं, आपने कोई किसी अदर टाइप ऑफ डाटा को रिप्रेजेंट करना है तो आप उसको एक डाटा टाइप से रिप्रेजेंट कर सकते हो। Okay, next is persistency. Persistency मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, परसिस्टेंट ऑब्जेक्ट का कंसेप्ट, that is persistency, कि आपके एग्जीक्यूशन के बाद भी आपका ऑब्जेक्ट आपकी सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर होगा, आपका ऑब्जेक्ट आपकी सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर होगा, जिसके कारण हमें सबसे बड़ी जो हेल्प मिलती है that is recovery and concurrency control. Recovery and concurrency control. आपका ऑब्जेक्ट सेकेंडरी मेमोरी में प्रेजेंट है तो आप उसको कभी भी एक्सेस कर सकते हो, जिसके कारण आपको आपने प्रीवियस जो एग्जीक्यूशन किया है उसकी कंप्लीट डिटेल्स आपको मिल जाएंगी कि आपने क्या क्या स्टेप्स फॉलो किए थे, उसके कारण आपकी रिकवरी है वो इजी हो जाती है। Next is object identity. Object identity हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एग्जाम्पल्स आपका, आपने I think इनके बारे में नहीं सुना होगा, DB4O, ये आपका एक object oriented database system है। Next is oriented inter systems and Versant, ये आपका बहुत ही पॉपुलर था जिस टाइम पे आपकी object oriented programming शुरू हुई थी। नेक्स्ट, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल और रिलेशनल मॉडल में क्या डिफरेंस है?
<coughs> ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल और रिलेशनल मॉडल में क्या डिफरेंस है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल में आप एक क्लास से रिप्रेजेंट करेंगे, उस क्लास के अंदर आपका ऑब्जेक्ट होगा, उस ऑब्जेक्ट के पास वेरिएबल्स और मेथड्स होंगे। क्या क्या ऑल्टरनेटिव होते हैं इसके अकॉर्डिंग। आप जो रिलेशन टेबल को रिप्रेजेंट करते हो रिलेशनल मॉडल को, उसी रिलेशन को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं क्लास से। यहाँ पे आप जो टपल और रिकॉर्ड डालते हो उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ऑब्जेक्ट से। आपके जो कॉलम्स होते हैं वो यहाँ पे एज ए वेरिएबल रिप्रेजेंट किए जाते हैं और जो स्टोर्ड प्रोसीजर होता है आपका उसको हम मेथड बोलते हैं। These are the main difference between your object oriented model and relational model. Means आप रिलेशनल मॉडल में जो टर्म्स यूज करते हैं उसकी करस्पॉन्डिंग टर्म्स आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल में क्या होती हैं। नेक्स्ट एडवांटेज क्या है आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डेटाबेस सिस्टम का? Advantage, enhance modelling capability. Enhance modelling capability means आप यहां पे ऑब्जेक्ट के और भी ज्यादा आपके फीचर्स हैं उन सबको ऐड कर सकते हो और उनके कारण आपका जो फीचर्स है, आपका जो मॉडल है वो और अच्छा बन जाता है, जिसके कारण आप कभी भी कोई भी एनहेंसमेंट कर सकते हो, कोई अपनी तरफ से ऐड कर सकते हो चीजें। <clears throat> Okay, next thing, extensibility. Extensibility आपको बताती है कि आपने कोई एक्सटेंशन क्रिएट्स करने हैं। फॉर एग्जांपल आप आपके ब्राउजर को यूज करते हो तो वहां पे आप जब भी कोई नई चीज यूज करते हो तो आपको एक्सटेंशन दिया जाता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आपके डाटाबेस में भी सेम चीज होती है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस में कि आप कोई एक्सटेंशन क्रिएट कर सकते हो according to your requirements, according to your requirements. Next, removal of impedance mismatch. ये आपकी एक बहुत ही बड़ी डिसएडवांटेज थी जिसको रिमूव किया आपके डाटाबेस सिस्टम ने, आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस सिस्टम ने। <clears throat> मिसमैच का मीनिंग है कि आप कई बार जब डाटा को सर्च करते थे तो आपके जो सेम नेम डाटाबेस सिस्टम थे तो वो सभी आपके रिजल्ट्स में शो हो जाते हैं। तो उस चीज को यहां पे रिमूव किया गया, <clears throat> उसको यहां पे रिमूव किया गया कि आपके जब हम हर चीज को ऑब्जेक्ट से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ऑटोमेटिकली हमारा सिस्टम हमारे उन पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट्स को एक आइडेंटिटी प्रोवाइड कर देता है, तो उसके कारण हमारे जो मिसमैचिंग था वो रिमूव हो जाता है, मिसमैचिंग आपकी रिमूव हो जाती है। Next is expressive power. आपके डाटाबेस को आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में एक्सप्रेस कर सकते हो, आपके स्कीमा में इवोल्यूशन कर सकते हो on the basis of your requirements. आपके ट्रांजेक्शन्स हैं उनको लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए रन कर सकते हो। Next is applicable to advance database applications. आपकी एडवांस एप्लीकेशंस, जो आपकी नई एप्लीकेशन आप कोई एग्जांपल रख के कोई अपनी तरफ से इवोल्व करना चाहते हो, अपनी तरफ से डिजाइन करना चाहते हो।
मेन थिंग is आपकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाती है एंड रीयूजेबिलिटी, कि आपने कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट किया उसको आप रीयूज कर सकते हो आपके डिफरेंट क्लासेस में। ओके, नेक्स्ट डिसएडवांटेज। इसके साथ साथ इसके कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज क्या है? अगर हम सबसे पहले बात करें डिसएडवांटेज में, तो आपकी यहाँ पे हमने सबसे पहली चीज फीचर की बात की थी, that is complexity, कि मल्टी लेवल कॉम्प्लेक्सिटीज आपकी आ जाती हैं। Lack of universal data model and lack of standards, कि हमारे पास बहुत सारे डाटा मॉडल्स हैं जो अवेलेबल नहीं है, जिनके कारण हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। आपका स्टार्टिंग में जब आप बात करते हो तो कुछ मॉडल्स थे जो स्टार्टिंग में object oriented database models design किए गए थे, उसके अकॉर्डिंग ही हम कुछ स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते गए और अपने नए डाटाबेसेस को यूज करते गए। 1980 में आपका एक डाटाबेस मॉडल जो डिजाइन किया गया उसको यूनिवर्सल आपका डाटाबेस डिक्लेयर किया गया, लेकिन टाइम टू टाइम जब रिक्वायरमेंट्स यूजर्स की इंक्रीज हो जाती हैं तो ये डाटाबेस भी आपका फेल हो गया था। मीन्स कि आपका कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस उसको यूनिवर्सल डाटा मॉडल अभी तक नहीं डिक्लेयर किया गया है, because आपकी यूजर की रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग आपके डाटा मॉडल में बहुत सारे चेंज करने पड़ते हैं हमें, और एक स्पेसिफिक मॉडल हम अभी तक चूज नहीं कर पाए हैं। Lack of experience. Lack of experience means कि आपकी object oriented programming language that is a complex task. बहुत सारे यूजर्स होते हैं जो इस चीज के बारे में अवेयर नहीं होते हैं, जिनको नॉलेज नहीं होती है, इसलिए आपका lack of experience. Only programmer है उनको इस चीज के बारे में पता होता है। एक नॉर्मल यूजर जिसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की नॉलेज नहीं है वो आपके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस सिस्टम को यूज नहीं कर सकता। Second thing, competition. Competition means कि आपकी इतनी डिफिकल्टीज होने के कारण कॉम्प्लेक्सिटी है, लैक ऑफ एक्सपीरियंस है, lack of universal data model है, इसलिए ये आपका बहुत ही ज्यादा कंपटीशन में नहीं आ पाता है। मेनली आज भी जब हम यूज करते हैं तो लोग rdbms को यूज करना पसंद करते हैं, because rdbms is a user friendly database system, user friendly database system. Okay, उसके बाद query optimization comprises encapsulation, data hidings, encapsulation, data hiding. आपका नॉर्मल यूजर है, अगर उससे हमने कोई डाटा हाइड कर दिया और वो अवेयर नहीं है, आपके एक्सपीरियंस नहीं है उसको, तो वो अपनी क्वेरी जो है उसको उसने कितने टाइम में रन किया, उसकी ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स वो क्या यूज करे, that is also query optimization. That is also a big disadvantage for database और ये object oriented database.
Next is आपकी इम्पैक्ट परफॉर्मेंस। जैसा हमने बात की, अगर कॉम्प्लेक्सिटी लेवल आपका इंक्रीज हो जाता है तो आपको different different locking, different different locks को यूज करना होता है आपके ऑब्जेक्ट्स पे, जिसके कारण अगर आपने बहुत सारे लॉक्स आपके ऑब्जेक्ट पे अप्लाई कर दिए तो आपको जब इंप्लीमेंट करेंगे आपके ट्रांजेक्शन को तो आप अपने लॉक्स में ही कंफ्यूज हो जाते हो कि मुझे क्लास के लिए कौन सा लॉक है उसको अनलॉक करना है, या सब क्लास में मेरा कौन सा लॉक है और ऑब्जेक्ट्स पे मैंने कौन सा लॉक अप्लाई किया है। तो लॉकिंग एट ऑब्जेक्ट लेवल में impact performance. Okay, complexity भी already. Next thing, lack of support of views. SQL में हम जब rdbms design कर रहे थे तो वहां पे आपका कंसेप्ट is views. हमने सबसे पहले भी बात की थी व्यूज के बारे में, हमारे डाटाबेस सिस्टम में डिफरेंट लेवल्स में जब हमने बात की थी वहां पे भी हमने व्यूज की बात की थी एट व्यू लेवल। यहां पे आपके व्यूज सपोर्ट नहीं करता आपका object oriented database. Different users के अकॉर्डिंग हम उनको डिफरेंट डिफरेंट व्यूज प्रोवाइड करते थे। हमारे पास फॉर एग्जांपल 3 यूजर्स हैं तो उनके लिए हम हमारे 3 डिफरेंट डिफरेंट व्यूज क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन आपका यहाँ पे व्यू सिस्टम को सपोर्ट नहीं करता है object oriented database system. Lack of security, ये एक क्वेश्चन काफी लोगों को आ सकता है कि लैक ऑफ सिक्योरिटी क्यों। देखिए, आपका ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर आपने अपने ऑब्जेक्ट के लिए क्रिएट किया। आपने rdbms जब स्टडी किया था तो वहां पे हमने सिक्योरिटी में कॉन्करेंसी लेवल पे एक बात की थी कि हम डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे लॉक अप्लाई कर सकते हैं। हम हमारे पूरे के पूरे पेज पे भी लॉक अप्लाई कर सकते थे, हम हमारे टेबल पे लॉक अप्लाई कर सकते हैं, हमारी किसी पार्टिकुलर रो पे लॉक अप्लाई कर सकते हैं, किसी पार्टिकुलर कॉलम्स पे लॉक अप्लाई कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे इस टाइप की कोई भी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की जाती है, ठीक है। और जब ओवरऑल हम परफॉर्मेंस देखते हैं तो हमारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड dbms है वो हमें as compare to relational database system and other systems इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है वो प्रोवाइड नहीं कर पाता है। Okay, second thing, unable to support large scale systems. Large scale systems, अब इसकी बात की जाए, जब हम rdbms use करते हैं तो rdbms में हम हमारी, आप लोगों ने सभी ने सुना होगा SQLite आप यूज करते हो आपके डाटाबेस को क्रिएट करने के लिए, और डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स आप यूज करते हो लाइक DB2, और आजकल हम जो यूज कर रहे हैं for big data that is MongoDB और HDFS।
file systems. तो ये सब आपके RDBMS means relational data आपके पास अवेलेबल है तो उसको आप इजीली स्टोर कर पाते हो। इजीली आपके कितना भी बड़ा डाटाबेस सिस्टम हो हम उसको स्टोर कर सकते हैं, उसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन जब यही हम ऑब्जेक्ट्स में देखते हैं तो हमारा यदि नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स इंक्रीज होते जाएंगे हमारे डाटाबेस सिस्टम के लिए, तो वहां पे हम इसको एक बहुत ही बड़े लेवल पे इंप्लीमेंट करने में प्रॉब्लम होगी। मीन्स अगर आपका data in the form of terabytes और पेटाबाइट्स चला जाता है तो वहां पे आपका जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटाबेस है वो इतने अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है। These are the main disadvantage आपके related to database system, related to your database system. Okay, next thing, अब ये है हमारा main topic, object relational DBMS. Object relational DBMS हमने पहले बात की थी कि हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट कंसेप्ट को जब rdbms में ऐड करेंगे, rdbms में, तो आपका ये बनता है आपका object relational database management system, object relational database management system. अब देखिए इसका मेनली हमने यूज किया जो वो किस लिए किया। हमारे पास rdbms जो था उसमें हमने नई फंक्शनलिटीज ऐड करनी थी हमारे स्टोरिंग के लिए। हम rdbms में यूज करते थे हमारा स्टोरेज के लिए, बी ट्री इंडेक्सिंग के लिए and B plus tree, B tree and B plus tree, जिसके कारण हमारा डाटा एक्सेस है वो इजी हो जाता था। इसीलिए इसमें कुछ और भी हमने चेंज करने के लिए यूज किया object system, object system. Okay, sorry, advantage में एक्सटेंसिबिलिटी रिपीट कीजिए। <clears throat> देखिए सक्सी, don't take tension, आपको इसका पूरा पीडीएफ मिलेगा। एक्सटेंसिबिलिटी वही है, आप कोई भी एक्सटेंशन करना चाहते हो, लाइक इसका एग्जांपल हम लें, आपने किसी शॉप के लिए डाटाबेस क्रिएट किया और आपने आपकी शॉप में फॉर एग्जांपल 5 आइटम्स थे, 5 आइटम्स, और किसी एक आइटम का आपके पास अपडेटेड कुछ आपने आइटम में अपडेट किया, तो आप उस अपडेटेड जो किया है आपने उसमें मीन्स आपने क्या क्या एक्सटेंसिबिलिटी की, आपने क्या क्या चीजें ऐड की हैं, उनको आप इजीली ऐड कर सकते हो आपके ऑब्जेक्ट के थ्रू। ठीक है, आपके ऑब्जेक्ट में आपने कोई भी चीज ऐड की है उसमें आप इजीली एक्सटेंड कर सकते हो आपके ऑब्जेक्ट्स के वेरिएबल्स को, आपके ऑब्जेक्ट्स में मेथड्स को जो आपने यूज किया उन सबको। इसकी आपको पीडीएफ मिलेगी, don't take tension.